किसान तेरह फरवरी को निर्धारित दिल्ली चलो मार्च के लिए राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली आने को तैयार हैं। वहीं किसानों के दिल्ली कूच से पहले राजधानी को छावनी में तब्दील कर दिया गया है। दिल्ली से लगती हुई हर सीमा पर जबरदस्त सुरक्षा व्यवस्था की गई है, जिससे किसान दिल्ली में कदम न रख सके और उन्हें बॉर्डर के पहले ही रोका जा सके। दिल्ली की सीमाओं पर बैरिकेडिंग की गई है, कंक्रीट की दीवार लगाई गई है और तारों का जाल बिछाया गया है। यही नहीं, सड़कों पर कीलें भी लगाई गई हैं। कानून व्यवस्था बनी रहे और दिल्ली की आम जनता को कोई परेशानी न हो, इसे देखते हुए सारी तैयारियां की गई हैं, जिसको लेकर D C P east district Apoorva Gupta ने जानकारी दी है।
हमें कुछ दिन पहले इन्फॉर्मेशन मिली थी कि तेरह तारीख को कुछ किसान संगठनों ने दिल्ली कूच का आह्वान दिया है। वो अपने किसान साथियों को एकत्रित करके दिल्ली के बॉर्डर्स में प्रवेश करेंगे। काफ़ी ट्रैक्टर ट्रॉली वगैरह भी लाने का उनका इरादा है, ऐसा हमें पता चला है। हमारी प्रायोरिटी ये है कि दिल्ली की बाउंड्री में, दिल्ली के इलाके में कहीं भी शांति या कानून व्यवस्था भंग ना हो। इसके लिए हमने अपनी तरफ से काफ़ी अच्छा बंदोबस्त करने की कोशिश की है। जैसा कि आप देख रहे हैं, काफ़ी जगह हमने डिप्लॉयमेंट वगैरह किया है और हमारी तरफ से कोशिश पूरी यही रहेगी कि किसी भी तरह का हादसा ना हो, किसी भी तरह से दिल्ली की जनता को आ, कोई परेशानी ना फेस करनी पड़े, but at the same time law and order भी मेंटेन रहे और आ, ये इशू जल्दी रिजॉल्व हो जाए।
दिल्ली कूच की जानकारी मिलने पर दिल्ली पुलिस ने सार्वजनिक बैठकों और दिल्ली में प्रवेश करने वाले ट्रैक्टरों और ट्रॉलियों पर एक महीने का प्रतिबंध लगा दिया है। हालांकि फिर भी किसान संगठन दिल्ली की ओर आने को तैयार हैं। हालांकि किसान अपनी कई मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, जिनमें मुख्य रूप से एम एस पी गारंटी कानून और कर्ज माफी शामिल है।